ये आग का दरिया है और हमें तैर कर जाना है। कुछ इस लाइन के साथ राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट ने कल यानी शुक्रवार को अपनी जनसंघर्ष यात्रा का आगाज किया। यात्रा शुरू होने के साथ ही सियासी सरगर्मी भी काफी ज्यादा बढ़ गई है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अब जल्द ही पायलट के लिए दिल्ली से फरमान आ सकता है और राजस्थान में चल रहे गहलोत-पायलट विवाद में एक नया मोड़ आ सकता है। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Punjab Kesari Rajasthan और मैं हूं आपके साथ इशिका झा। करप्शन और पेपर लीक के खिलाफ चल रही पायलट की इस यात्रा से दिल्ली तक Congress में हलचल बढ़ा दी है। तो वहीं अब Congress प्रभारी sukhjinder singh randhawa ने पायलट मामले में अपनी रिपोर्ट तैयार कर ली है। जैसे ही यह खबर सामने आई, सियासी गलियारों में चर्चाएं और अटकलों का दौर एक बार फिर से शुरू हो गया है। दरअसल रंधावा Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के कर्नाटक दौरे से लौटने के बाद उन्हें पायलट मामले में अपनी रिपोर्ट सौंपेंगे। Congress प्रभारी sukhjinder singh randhawa ने प्रदेशाध्यक्ष और सह प्रभारियों के साथ बैठक कर सचिन पायलट की इस यात्रा पर चर्चा की है। वहीं इस बैठक में खड़गे को सौंपे जाने वाली रिपोर्ट पर भी चर्चा हुई है। वहीं इस बैठक के बाद दिल्ली में रंधावा ने मीडिया से बातचीत की। मीडिया से बातचीत में रंधावा ने कहा कि हम पायलट की इस यात्रा पर पूरी तरह नजर बनाए हुए हैं, यह उनकी निजी यात्रा है। उन्होंने कहा कि कर्नाटक से अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के दिल्ली लौटने पर वह उन्हें अपनी पूरी रिपोर्ट सौंपेंगे। वहीं इसके साथ ही पायलट मामले में कार्रवाई के सवाल पर रंधावा ने कहा कि यह मैं आपको नहीं बताऊंगा। उन्होंने कहा कि यात्रा पर मेरी पूरी नजर है, लेकिन उसके बारे में जब खड़गे वापस आ जाएंगे तब उन्हें मैं ये रिपोर्ट सौंपूंगा। उन्होंने कहा कि मैं अपने व्यूज Congress अध्यक्ष को दूंगा। रंधावा के इस बयान के बाद यह तो तय हो गया है कि अब Congress और राजस्थान की सियासत में कुछ बड़ा होने वाला है, लेकिन क्या उस पर अभी भी संशय बरकरार है। हालांकि अब इस मामले में आलाकमान क्या फैसला लेंगे और गहलोत-पायलट के इस विवाद में क्या नया मोड़ आएगा, ये देखना वाकई दिलचस्प होगा। Bureau report, Punjab Kesari Rajasthan.